जय हिंद, BajrangiStudyPoint में आप सभी का स्वागत है। साथियों, UP B.Ed entrance exam 9 जून को हुआ था और बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने बिना ज़्यादा दिन लगाए 15 दिन में इसका रिजल्ट जारी कर दिया। और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने अपना अपना रिजल्ट देख लिया होगा और आपने अपनी स्टेट रैंक और कैटेगरी रैंक भी देख ली होगी। तो रिजल्ट के बाद सबसे बड़ा ये सवाल है कि जो बीएड में काउंसलिंग प्रक्रिया होती है वह कैसे होती है। तो इस वीडियो में हम लोग बीएड में जो काउंसलिंग प्रक्रिया होती है, यानी काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस क्या होता है, ए टू जेड जितना होता है उसमें, वो सब हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। यानी काउंसलिंग होता क्या है, काउंसलिंग कैसे किया जाता है, काउंसलिंग में फ़ीस कितनी लगती है, काउंसलिंग की फ़ीस और काउंसलिंग की तारीख यानी काउंसलिंग स्टार्ट कब से हो रही है। और फिर बात करेंगे कि कॉलेज को कैसे सेलेक्ट करना है। फिर बात करेंगे सरकारी कॉलेज की कट ऑफ कितनी है और अगर हमें सरकारी कॉलेज पाना है तो हमें क्या करना होगा। यानी काउंसलिंग से जुड़ी हर क्वेरी को मैं यहाँ पर निपटाने वाला हूँ। तो अगर आपको भी काउंसलिंग प्रक्रिया समझनी है कि कैसे काउंसलिंग होती है तो यह वीडियो आपके लिए है। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो इन सभी क्वेश्चन की हम लोग यहाँ पर आंसर करने वाले हैं। देखिए, काउंसलिंग होती क्या है, सबसे पहले बात कर लें। देखिए, रिजल्ट आता है, उसके बाद जो एडमिशन का पूरा प्रोसेस होता है, जिसमें एडमिशन फॉर्म भरना या फिर रजिस्ट्रेशन करवाना, कॉलेज चूज़ करना, फीस भरना, डॉक्यूमेंट्स सबमिट करना, तो ये सब काउंसलिंग की प्रक्रिया में आता है। तो ये हो गया काउंसलिंग। अब दूसरा सवाल है कि काउंसलिंग कैसे होती है। तो देखिए, जो बीएड की काउंसलिंग होती है वो ऑनलाइन होती है, ना कि ऑफलाइन। यानी हमें किसी स्कूल में नहीं जाना है, ना ही हमें किसी कॉलेज में जाना है, हमें घर बैठे अपने लैपटॉप, अपने कंप्यूटर या अपने फ़ोन में ही काउंसलिंग करनी होती है। उसमें हमें क्या-क्या चाहिए होता है? देखिए, सबसे पहले हमें अपना नाम चाहिए होता है और जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो चाहिए होता है। पहले नाम हो गया और दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया और तीसरा हमें बैंक अकाउंट चाहिए होता है। अब आप कहेंगे बैंक अकाउंट किस लिए, तो अभी उसको भी मैं आगे बताऊंगा। तो तीन चीज़ यहाँ पर रिक्वायर्ड होती है, एक तो नाम और दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर, तीसरा बैंक अकाउंट। और बाकी आपके जो भी डिटेल होती हैं वो पहले से ही फिल रहती हैं। उसके बाद नंबर आता है फीस का, यानी काउंसलिंग फ़ीस का। देखिए, काउंसलिंग की तो फीस होती है सात सौ पचास रुपये, यानी जैसे कोई फॉर्म जमा किया जाता है तो फॉर्म जमा करने की फीस होती है, उसी तरह काउंसलिंग की फ़ीस होती है सात सौ पचास रुपये। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, ये लोग आपसे पाँच हज़ार रुपया और लेते हैं। अब पाँच हज़ार आप कहेंगे क्यों लेते हैं, तो ये आपकी कॉलेज फीस है। यानी अगर आपने एडमिशन ले लिया और आपको सीट अलॉट हो गई, वो चाहे गवर्नमेंट सीट हो चाहे प्राइवेट सीट, तो आपके वो पाँच हज़ार उसी फीस में से कट जाएंगे। लेकिन आपको जब जमा करना होगा रजिस्ट्रेशन के टाइम या काउंसलिंग के टाइम पे, तो आपको सत्तावन सौ पचास रुपये जमा करने होंगे। तो इसलिए आपको अपने बैंक अकाउंट में सत्तावन सौ पचास रुपये रखने हैं, जिसमें सात सौ पचास तो काउंसलिंग की फ़ीस होती है और पाँच हज़ार रुपये कॉलेज के लिए रख लिया जाता है, पहले से ही रिजर्व कर लिया जाता है। और अगर आपने कॉलेज सेलेक्ट किया है, यानी जितने भी आपने कॉलेज सेलेक्ट किया है और अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो आपके वो पाँच हज़ार रुपये वापस आ जाएंगे। इसीलिए यहाँ पर बैंक अकाउंट मांगा जाता है। यानी अगर आपने काउंसलिंग करा ली, फीस भर दी और आपने जो जो कॉलेज को प्रेफरेंस में रखा था, अगर वो कॉलेज आपको नहीं मिला तो आपके उसी बैंक अकाउंट में वो पैसा पाँच हज़ार वापस आ जाएगा। और ये जो साढ़े सात सौ है ये तो नॉन रिफंडेबल होता है, क्योंकि ये तो काउंसलिंग में आपने कराया है तो उसमें ये चार्ज लग जाएगा। तो ये तो है काउंसलिंग की फ़ीस के संबंध में। फ़ीस है साढ़े सात सौ, लेकिन एडमिशन के लिए आपको पाँच हज़ार और रखना पड़ेगा, तो इसीलिए टोटल फीस इसमें लगती है सत्तावन सौ पचास रुपये, जो कि पाँच हज़ार आपको कॉलेज मिलने के बाद आ जाएगी, सॉरी कॉलेज ना मिलने के बाद आ जाएगी। और अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो उसी फीस में पाँच हज़ार इंक्लूड हो जाएगा। जैसे आपकी फीस है पाँच हज़ार या किसी सरकारी कॉलेज में है छः हज़ार, तो आपने पाँच हज़ार पहले से ही जमा कर दिया, अब आपको एक हज़ार और जमा करना पड़ेगा बस। तो ये तो है काउंसलिंग फीस के बारे में। अब नेक्स्ट बात करें कॉलेज कैसे सेलेक्ट करना है। तो देखिए, जब आप काउंसलिंग फीस सबमिट कर देंगे तब आपके सामने कॉलेज की एक पूरी लिस्ट खुल के आ जाएगी। अब बीएड में कौन-कौन से कॉलेज हैं, गवर्नमेंट या प्राइवेट, इन सब के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अभी मैं बता दूंगा कि वो वीडियो कब आएगा। तो जो भी कॉलेज रहेंगे आपको उनमें से सबसे पहले गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट करना है, या फिर आप जो कॉलेज चाहते हैं वो कॉलेज सेलेक्ट करना, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो। लेकिन जो लोग गवर्नमेंट चाहते हैं वो लोग गवर्नमेंट ही भरेंगे। तो फिर अगर आपकी रैंक अच्छी है तो आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा सरकारी, और अगर आपकी रैंक थोड़ा ज़्यादा है तो आपको प्राइवेट कॉलेज अलॉट होगा। तो इसीलिए अगर आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज चाहते हैं तो सिर्फ गवर्नमेंट को ही प्रेफरेंस में रखिएगा, वरना वो जो पाँच हज़ार हैं वो आपके चले जाएंगे। क्योंकि अगर आपको एक बार कॉलेज अलॉट हो गया, वो चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, तो आपका वो फीस पाँच हज़ार नहीं आएगी। तो कॉलेज भरते समय ध्यान से भरिएगा, जिसमें आपको इंटरेस्ट हो वही कॉलेज भरिएगा। फिर अब बात कर लें कि काउंसलिंग हमें करनी कब है। तो देखिए, ये पिछली बार का शेड्यूल दिया गया है 2023 का, और ये काउंसलिंग लगभग एक महीने तक चली थी, तो आपको टेंशन नहीं लेना है कि काउंसलिंग जल्दी हो जाएगी। तो एक महीने तक से ज़्यादा ये काउंसलिंग चलती है, क्योंकि इसमें लगभग दो लाख लोगों को एडमिशन देना होता है और उन्हीं के हिसाब से, उन्हीं की प्रेफरेंस के हिसाब से देना होता है, इसीलिए लगभग प्रक्रिया थोड़ा लंबी हो जाती है। तो इसमें बुलाया कैसे जाता है, देखिए पहले बुलाया जाता है, इसमें चार फेज़ होते हैं, एक, एक फेज़ ये हो गया, एक फेज़ ये हो गया, दो और फेज़ तीन, यानी तीन फेज़ होते हैं। ये पिछली बार का मैं बता रहा हूँ। और पिछली बार जो अभ्यर्थी थे वो लगभग चार हज़ार से पाँच हज़ार, पाँच लाख के बीच में थे, यानी चार लाख से पाँच लाख के बीच में। और इस बार जो टोटल अभ्यर्थी हैं वो लगभग सवा दो लाख हैं, यानी पिछली बार के कंपेयर में इस बार अभ्यर्थी भी कम हुए, स्टूडेंट कम हुए, क्योंकि जब से बीएड प्राइमरी से बाहर हो गया तब से लोगों का रुझान बीएड की तरफ कम हुआ है। तो देखिए तीन फेज़ में इसमें काउंसलिंग होती है। जैसे पहले फेज़ में आपको बुलाया जाएगा एक रैंक से लेकर पिछहत्तर हज़ार तक, यानी जिनकी रैंक एक से लेकर पिछहत्तर हज़ार तक है उनको पहली बार में मौका दिया जाएगा कि वो अपना रजिस्ट्रेशन कराएं, अपनी फ़ीस भरें। ये देखिए यहाँ पे लिखा है रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग, यानी लोगों को क्या-क्या चॉइस है कॉलेज की वो सब होगा। तो पहली बार में बुलाया जाएगा एक से पचहत्तर हज़ार लोगों को। फिर जब इनकी प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, भाई इसमें दस बारह दिन तो लगेगा ही, फिर दूसरी बार में बुलाया गया था पचहत्तर हज़ार और दो लाख तक लोगों को। अब इस बार दो ही लाख लोग हैं, तो क्या फेज़ दो में ही होगा, या हो सकता है ये लोग थोड़ा कम कैंडिडेट ले लें, जैसे पहले में ले लें एक से पचास हज़ार तक, दूसरे में ले लें पचास से डेढ़ लाख तक। अब वो तो कॉलेज वाले जाने, लेकिन फिलहाल यही यहाँ पर यही है कि दूसरी बार में इनको उन्होंने पचहत्तर हज़ार से दो लाख तक बुलाया था।
और तीसरी बार इन्होंने दो लाख से ज़्यादा को बुलाया था, यानी जितने लोग हैं वो लोग यहाँ पर आ जाएं। और इस बार लगभग दो लाख लोग ही हैं जिन्होंने पेपर दिया, तो तीसरे का तो लगभग फेज़ का सवाल ही नहीं उठता है। लेकिन देखते हैं कि बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी कैसे करता है, तीन स्टेज में करेगा या दो ही फेज़ में करेगा। और फिर जैसे पहले लोगों का फेज़, मतलब पहले लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया, चॉइस फिलिंग यानी स्कूल का अच्छा जो भी उनका प्रेफरेंस था वो कॉलेज भर लिया, फिर उनके कॉलेज अलॉटमेंट का नंबर आएगा कि उनको कॉलेज अलॉट किया जाए और वहीं से पता चलेगा कि कौन सा कॉलेज किसको दिया जाएगा। तो इसी तरह का शेड्यूल अब की भी जारी होगा। तो जब शेड्यूल आएगा तो आप सब तक वीडियो के माध्यम से शेयर कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आप हमारे चैनल से कनेक्ट हो जाएँ। फिर आगे बात करते हैं हमारा सरकारी कॉलेज की कट ऑफ क्या रहेगी। देखिए, एक तो होती है स्टेट रैंक और एक होती है कैटेगरी रैंक। तो आपको कैटेगरी रैंक से कोई लेना देना नहीं है। और स्टेट रैंक जिनकी बारह से पंद्रह हज़ार तक है उनको सरकारी कॉलेज मिलने की संभावनाएं हैं, क्योंकि देखिए लोगों का बीएड के प्रति रुझान कम हुआ है और चूँकि सरकारी में प्रॉब्लम ज़्यादा, हालांकि पैसा कम लगता है लेकिन उसमें आने जाने की समस्या होती है, क्लास अटेंड करने की प्रॉब्लम रहती है, तो ऐसे में लोग सरकारी कॉलेज कम प्रेफरेंस करते हैं, क्योंकि जिनके पास पैसा होता है उनके पास टाइम नहीं है और जिनके पास टाइम है उनके पास पैसा नहीं है। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो सरकारी सीट को ड्रॉप कर देंगे और वो लोग कॉलेज को, प्राइवेट कॉलेज को प्रेफर करेंगे। तो ऐसे में जिनकी रैंक पंद्रह हज़ार तक है उनको गवर्नमेंट सीट मिल सकती है। बाकी आप लोग कैटेगरी वाइज अपनी रैंक ना देखें कि मेरी कैटेगरी वाइज इतनी है, अगर आपकी स्टेट रैंक है पंद्रह हज़ार तक तब आपको मिल सकता है। और ये मैं खींच खाँच के पंद्रह हज़ार बता रहा हूँ क्योंकि हो सकता है सब लोग करा ही लें या हो सकता है कुछ लोग छोड़ दें, तो डिपेंड करता है कितने लोग छोड़ रहे हैं, कितने लोग काउंसलिंग करा रहे हैं। और बाकी इसमें ऐसे कोई नंबर की तो कट ऑफ है नहीं कि इतने नंबर पे कट ऑफ लगेगी, इसमें रैंक वाइज ही कट ऑफ लगती है। फिर लास्ट क्वेश्चन हमारा, काउंसलिंग कब से शुरू होगी? तो देखिए, जब तक जो यूजी वाले हैं या जो ग्रेजुएशन लास्ट ईयर में हैं, जिनका फाइनल सेमेस्टर है अभी और उनका रिजल्ट नहीं आया, जब तक उनका रिजल्ट नहीं आ जाएगा तब तक काउंसलिंग स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि काउंसलिंग में फाइनल सेमेस्टर की मार्कशीट भी लगती है। तो इसीलिए जब तक जो लोग फाइनल ईयर में हैं या जिनका लास्ट सेमेस्टर चल रहा है, जब तक उनका रिजल्ट नहीं आ जाएगा तब तक काउंसलिंग स्टार्ट नहीं होगी। तो ये काउंसलिंग स्टार्ट हो कब से सकती है? तो लगभग 20 से 25 जुलाई के बाद में ही आप इसको स्टार्ट मानिए। और अगर हम लोग पिछली बार की बात करें तो पिछली बार ये देखो सितंबर में आया था काउंसलिंग का शेड्यूल, तो अभी तो फिलहाल जुलाई स्टार्ट हुआ है, तो अभी अपने लोगों को टेंशन की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है यहाँ पर लास्ट जुलाई से या स्टार्टिंग अगस्त से ही काउंसलिंग शुरू हो। और बाकी आप लोगों को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अच्छा, बीएड में कौन-कौन से कॉलेज हैं इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो आपके सामने लेकर आऊँगा कि जितने सरकारी कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट है और आपके शहर में, आपके ज़िले में कौन-कौन से कॉलेज हैं, ये सभी आप देख लीजिएगा। तो इनके ऊपर नेक्स्ट वीडियो आएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है UP B.Ed 2021 government and aided college list, जो 2021 में थे वही 2024 में रहेंगे, या एक आध दो को ब्लैक लिस्ट किया गया होगा तो हो सकता है। वरना अगर कॉलेज लिस्ट आपको देखनी है कि कौन सा गवर्नमेंट है, कौन सा एडेड है, कौन सा प्राइवेट है। अच्छा, गवर्नमेंट और एडेड में ज़्यादा फर्क नहीं रहता है, उनका सारा प्रोसेस गवर्नमेंट जैसा ही होता है एडेड वालों का, प्राइवेट का एकदम अलग होता है। तो नेक्स्ट वीडियो कॉलेज पे आएगा कि कौन से कॉलेज की लिस्ट कहाँ पर है।
और इसकी पीडीएफ भी दी जाएगी। और पीडीएफ आप आप हमारे Telegram channel Bajrangi study point से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए भी रेडी हो जाएं। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको काउंसलिंग की पूरी प्रक्रिया समझ में आई कि नहीं आई, क्या होता है काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस ए टू जेड मैंने आपको समझा दिया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि यूपी b.Ed से जुड़ी कोई भी अपडेट आए आप सब तक वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाए। और नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहें सभी सरकारी और प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।